हाय गाइस, नमस्कार, आ गया हूँ एक और वीडियो लेकर। तो काफ़ी सारे कमेंट के बाद ये वीडियो बनाई है मैंने। तो काफ़ी लोग मुझसे पूछते थे कैसे कईयों के पास क्या होता है कि ब्रॉडबैंड नहीं होता, लैन केबल नहीं होती, वो लोग यूज़ करते हैं जियो वाईफाई या फिर एयरटेल के वाईफाई आते हैं, या फिर हो सकता है उनका वाईफाई की जो पोजीशन है वो DVR के आसपास नहीं है, तो उस केस में उनको एक लैन वायर खींचनी पड़ती थी राउटर से। तो राउटर से लैन वायर आती थी और समथिंग क्या होता है, समटाइम ऐसा होता है कि जब कैमरे कस्टमर बाद में लगवाता है तो एग्जैक्ट लोकेशन वहाँ तक वायर नहीं पहुँच पाती जहाँ तक राउटर हमारा इंस्टॉल्ड है, क्योंकि राउटर की वायरिंग तो पहले हो चुकी थी, मतलब जब बिल्डिंग बनी होगी तभी वायरिंग करा चुके होंगे। अब जब cctv कैमरे बाद में लगा रहे हैं तो वहाँ पे सेम जगह पे वो सेटअप नहीं बनाते, क्योंकि वहाँ पे उनका टीवी भी लगा हुआ है, वहाँ पे उनका ड्राइंग रूम का सेंटर हो सकता है, वहाँ पे वो चाहते हैं कि हम वायर का जमावड़ा ना करें, मतलब हम एक सेपरेट साइड में लेके जहाँ से एंटर हुआ, जहाँ से हमारी वायर आई वहीं पे ही हम सेटअप लगा दें। अब इशू ये आता है कि वाईफाई तो वहाँ पे लगा हुआ है और DVR यहाँ पे लगा हुआ है, तो वहाँ से लेकर एक वायर आती थी, अंडरग्राउंड वायरिंग होनी मुश्किल होती थी क्योंकि ये लैन वायर होती है और ये प्रेफर नहीं करते कि बिजली की वायर के साथ घूम घूम के आए। सो, इसमें क्या होता था कि कस्टमर को बेसिकली एक राउटर लगाना पड़ता था, उसको रिपीटर बनाना पड़ता था। तो मुझसे काफ़ी सारे कमेंट आते थे वाईफाई स्टिक को लेके, जिसको मैं लेके आया हूँ, जो आपने टाइटल में देखा होगा। इस टाइप की वाईफाई स्टिक है, आपको दिखाता हूँ क्लियर थोड़ा सा। सो गाइज ये वाईफाई स्टिक है। इसमें क्या होता है, इसको सिर्फ आपको DVR में इंसर्ट करना है और DVR आपका वाईफाई सेंस कर लेगा, वाईफाई का पासवर्ड मांग लेगा। सो DVR में सेंस कहाँ करना है, तो आप देख रहे हैं जैसे सपोज हाँ ये Hikvision का DVR है, तो Hikvision के DVR में हमारे दो यूएसबी पोर्ट होते हैं, एक लैन का पोर्ट होता है, दो यूएसबी होते हैं। तो आपने सिंपली यूएसबी की किसी भी एक पोर्ट में इसको इंसर्ट करना है। जैसे कि मैंने इसको यहाँ पे इंसर्ट कर दिया, अब एक पोर्ट बचा है वो हमारे माउस के लिए हो गया, मतलब आपको DVR में यहाँ पे इंसर्ट करना है। इसके बाद कुछ एक सेटिंग करनी है, वो सेटिंग क्या करनी है मैं आपको लेके चलूँगा अभी अपनी टीवी की स्क्रीन पे और वहाँ पे स्टेप बाय स्टेप सारा चीज़ समझाऊंगा। गाइज ये वाईफाई स्टिक के थ्रू आप अपने DVR को Online कर सकते हैं, कैमरा को कहीं से भी वॉच कर सकते हैं, कोई भी इशू नहीं आएगा। इसके अलावा कोई भी दिक्कत आए तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे राइट कर सकते हैं। सो गाइज लेके चलूँगा आपको अपनी टीवी के स्क्रीन पे, मॉनिटर के स्क्रीन पे, और इसके बाद क्या सेटिंग करनी पड़ती है, हमें कौन सा फंक्शन एनेबल करना पड़ता है, वो सब आपको बताऊंगा। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है gulshan walecha. तो चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए प्रेस the subscribe icon और साथ में प्रेस कीजिए बेल आइकन नई और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। Thank you.
सो दोस्तों आ गए हैं DVR पे। तो आप देख रहे हैं DVR हमारा लगा हुआ है, एचडीएमआई लगा दिया है मैंने, और टीवी पे हमारा डिस्प्ले भी आ रहा है। सो करना क्या है, आपको सिंपली अपने DVR का माउस पकड़ना है। माउस पकड़ के आपने राइट क्लिक मार के मेन मेन्यू ओपन करना है। तो मैं सिंपली मेन मेन्यू ओपन करके अपने DVR का पासवर्ड यहाँ पे एंटर कर देता हूँ।
सो पासवर्ड एंटर करते ही ऑप्शन हो गए सारे। तो ऑप्शन में आपको जाना है कॉन्फ़िगरेशन में। आप देख रहे हैं कॉन्फ़िगरेशन आपका ऑप्शन दिखाई देगा। तो कॉन्फ़िगरेशन पे आने के बाद लेफ्ट हैंड साइड पे आपको नेटवर्क का ऑप्शन मिलेगा। जनरल के नीचे सेकंड नेटवर्क ऑप्शन है। यहाँ पे आप देख रहे हैं लैन वन, मतलब सिलेक्ट एन आई सी लैन वन। तो इसको आप क्लिक करके डब्ल्यू लैन कर दीजिए और यहाँ पे अगर टिक नहीं लगा हुआ डी एस सी पी पे तो टिक लगा दीजिए। तो मेरा ऑलरेडी टिक लगा हुआ है, अप्लाई कर देना है आपने टिक लगाने के बाद। और ऊपर वाईफाई का ऑप्शन आएगा, आपने वाईफाई पे क्लिक करना है, एन आई टी पे नहीं वाईफाई पे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपका अभी शो नहीं है क्योंकि एनेबल नहीं है, तो यहाँ से आपको पहले एनेबल करना पड़ेगा इसे। एनेबल करने के बाद आपको नीचे अप्लाई करना पड़ेगा। अप्लाई के बाद आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। अगर ये डिवाइस आपके DVR को सपोर्ट कर गई तो आपके डिवाइस में सारे वाईफाई शो हो जाएंगे। मैं अभी तक चार से पाँच DVR में ट्राई कर चुका हूँ Hikvision के और सब में सपोर्ट कर रही है। तो एक बार रिफ्रेश पे क्लिक करता हूँ। तो रिफ्रेश किया है और ये आ, मेरा वाईफाई शो हो गया है, गुलशन नाम से वाईफाई है। तो सबसे पास में यही लगा है, इसलिए सबसे ऊपर यही आ रहा है गुलशन नाम से। तो सबसे पहले इसका पासवर्ड हमें एंटर करना पड़ेगा। तो ये एडिट के यहाँ पे पेंसिल बनी हुई है जो दिख रहा है आपको, तो गुलशन के सामने जो पेंसिल बनी है वहाँ पे एडिट पे क्लिक करना पड़ेगा। तो मैं सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ और नीचे आप देख रहे हैं गुलशन नाम है, सबसे नीचे आ, की वैल्यू। सो यहाँ पे मुझे पासवर्ड डालना पड़ेगा जो मेरे वाईफाई का पासवर्ड है। तो वाईफाई का पासवर्ड मैं यहाँ पे एंटर कर देता हूँ। सो गाइस आप चेक करना चाहें तो आगे आंख बनी हुई है, वहाँ पे क्लिक करके आप पासवर्ड देख सकते हैं। तो मैंने पासवर्ड एंटर कर दिया है। तो यहाँ पे नीचे ओके का ऑप्शन है तो ओके कर देता हूँ। तो नीचे आपने सिंपली अप्लाई पे भी क्लिक करना है एक बारी और बैक कर देना है अप्लाई पे क्लिक करने के बाद। सो अभी डिस्कनेक्टेड आ रहा है, तो आप देख रहे हैं थोड़ा सा वेट करते हैं क्योंकि वो पासवर्ड डाला है मैंने अभी। तो एक बारी गुलशन पे डबल क्लिक मारता हूँ। डबल क्लिक मारना पड़ेगा आपको अपने नाम के ऊपर, तो आपका कनेक्टेड हो जाएगा। सो गाइस मेरा कनेक्टेड हो गया। मैंने डबल क्लिक मारा अपने नाम के ऊपर क्योंकि पासवर्ड मैं ऑलरेडी डाल चुका था। अब वापस चलते हैं प्लेटफॉर्म एक्सेस पे, पहले चलते हैं जनरल पे। जनरल पे देखते हैं लैन वन पे क्लिक करके वाईफाई देखते हैं कि आईपी लिया कि नहीं लिया इसने। ऑटोमेटिकली आईपी इसने ले लिया है जो कि मेरे राउटर का आईपी है, सीरीज जो चल रही है सेम सीरीज ने ले लिया है। सो अब आपने क्लिक करना है प्लेटफॉर्म एक्सेस पे। आप देख रहे हैं मेरा स्टेटस ऑनलाइन आ रहा है क्योंकि मेरा हिक कनेक्ट एनेबल है। अगर आपका डिसेबल होगा तो कनेक्ट ये ऑफलाइन शो करेगा, तो आपको एनेबल करना है, देन यहाँ पे आना है। तो मेरा ऑनलाइन शो हो रहा है। सो गाइस ये प्रोसीजर था। मैं ये तो नहीं कहूँगा कि हंड्रेड परसेंट सपोर्ट करेगी, बट मैक्सिमम चांसेस है कि Hikvision DVR पे सपोर्ट कर जाएगी। सो गाइज आपने देखा मेरा DVR ऑनलाइन हो गया। इसके बाद के जो स्टेप्स हैं वो मैं वीडियो बना चुका हूँ ऑलरेडी। Hikvision, सीपी प्लस, दउआ, काफ़ी सारी वीडियो बना चुका हूँ। अगर आपको ऐसी वीडियो देखनी पसंद है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अब आपके मन में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि डिवाइस तो छोटी सी है, तो क्या जो कंप्यूटर में डिवाइस लगती है वो भी काम कर जाती हैं? तो नहीं दोस्तों, ये डिवाइस स्पेशल आती है DVR के लिए।
DVR में वाली डिवाइस काम नहीं करेंगी, आपको DVR के लिए कंपेटेबल वाली डिवाइस चाहिए, जैसे Hikvision की DVR की डिवाइस है, ऐसे CP प्लस भी आती है, दहुआ भी आती है। तो आपको जो भी आपका DVR है आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन पे एक लिंक भी दे रहा हूँ अभी, जहाँ पे जाके आप ये वाली डिवाइस का प्राइस जान सकते हैं। अगर आप इसको बाय भी करना चाहें तो वहाँ से आप ऑर्डर भी कर सकते हैं, कोई भी इशू नहीं है। सो वहाँ पे जाके आप क्लिक करें, डिस्क्रिप्शन पे एक लिंक होगा, वहाँ पे क्लिक करना है आपने, डायरेक्टली आप पहुँच जाएंगे मेरी वेबसाइट पे, जहाँ पे आपको और भी यूनिक प्रोडक्ट्स जैसे कि shutter siren system, 4G router, electronic lock का मोबाइल से कैसे खोलें, ऐसे कई सारी आइटम्स आपको वहाँ पे मिलेंगी। सो आप वहाँ पे जा सकते हैं। और इस वीडियो को आपने इतना लंबा देखा तो प्लीज़ एक लाइक तो बनता है, क्योंकि आप यहाँ तक आए हैं मतलब आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें। नीचे कोई भी क्वेश्चन हो कमेंट बॉक्स में राइट कर दीजिए, इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का आइकन भी नीचे है, वहाँ पे क्लिक करके बेसिकली आपको नोटिफिकेशन ऑन करनी पड़ती है। सो उसके बाद क्या होगा, जब भी फ्यूचर में वीडियो अपलोड करूँगा आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए करेंगे। कोई भी चार्जेबल सर्विस नहीं है, सब कुछ फ्री है। Thank you so much इस वीडियो को इतना एंड तक देखने के लिए। भगवान आपका दिन शुभ करे। Thank you so much.